नमस्कार, मैं हूं राम प्रकाश राय। Madhya Pradesh के एक वरिष्ठ Congress के नेता जिनके वीडियो पर इस समय बवाल मचा हुआ है, उसको लेकर के कई सारी प्रतिक्रियाएं अब भारतीय जनता पार्टी की तरफ से आने लगी हैं। भाजपा के कई बड़े नेताओं ने मोर्चा संभाल लिया है और एक के बाद एक लगातार उन पर से लेकर के और Congress पार्टी के आला कमान तक हमले हो रहे हैं। ये वीडियो है Madhya Pradesh के वरिष्ठ Congress नेता और Congress की सरकार में मंत्री रह चुके Raja Patria का। इस वीडियो में एक कार्यक्रम के दौरान का ये वीडियो है, जिस वीडियो में कहा जा रहा है कि उन्होंने प्रधानमंत्री Narendra modi की हत्या की बात की। पहले आप ये वीडियो सुन लीजिए, फिर हम उसके बाद आगे इस चर्चा को बढ़ाते हैं।
कि मोदी इलेक्शन खत्म कर देगा, मोदी धर्म जाति भाषा के आधार पर बांट देगा, दलितों को, वनवासी आदिवासियों को और अल्पसंख्यकों का भावी जीवन खतरे में है। संविधान यदि बचाना है तो मोदी की हत्या करने के लिए तत्पर रहो। हत्या इन the sense हराने का काम। कार्यकर्ता की उपेक्षा नेता की उपेक्षा होती है और नेता जब कार्यकर्ता की उपेक्षा होती है तो विपरीत।
Raja Patria के इस वीडियो को लेकर के अब भारतीय जनता पार्टी की तरफ से कई सारी प्रतिक्रियाएं आने लगी हैं। भाजपा के नेता इस चीज़ का आरोप लगा रहे हैं कि Congress पार्टी की के इस नेता ने, पटेरिया ने प्रधानमंत्री Narendra modi की हत्या की बात की है। इसको लेकर के Madhya Pradesh के मुख्यमंत्री Shivraj singh chunahn का एक बयान आया, जिसमें उन्होंने कहा है कि प्रधानमंत्री Narendra modi आज की तारीख में जनता की के आस्था के केंद्र हैं, उनकी जो लोकप्रियता है वो सर्वाधिक है। Congress पार्टी ज़मीन पर उनसे लड़ नहीं पाती, इसलिए उनसे हत्या की, उनकी हत्या की बात करती है। ये जो इस तरीके के बयान हैं वो विद्वेष की पराकाष्ठा हैं, घृणा की अति हैं और इस ये जो बयान है उससे Congress के असली भाव प्रकट हो रहे हैं। साथ ही साथ उन्होंने चेतावनी भी दे दी। उन्होंने कहा कि ऐसे बयानों को जो है वो सहन नहीं किया जाएगा, कानून अपना काम करेगा निश्चित तौर पर। इसी के इसके अलावा जो Madhya Pradesh में गृह मंत्री हैं नरोत्तम मिश्र, उन्होंने पटेरिया पर एफआईआर के निर्देश दे दिए हैं। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री Narendra modi के हत्या की बात की गई, हत्या की साजिश की बात की गई, इस तरीके की चीज़ों को लेकर के फिर उन्होंने बाकायदा एफआईआर के निर्देश दिए, जिनके निर्देश के बाद पन्ना जिले के पवई थाने में एफआईआर दर्ज हो गई है। जब इतने सारे बयान थे तो जब इतने सारे हमले होने लगे तो उसके बाद एक बार फिर से Raja Patria का भी बयान आता है। उन्होंने एक वीडियो संदेश जारी करते हुए बात कही कि उनके बयान को गलत तरीके से पेश किया जा रहा है। ये जो वीडियो है वो एक कार्ड वितरण समारोह के दौरान का है और तब जो उन्होंने कहा कि वो Gandhi को मानने वाले हैं और Gandhi को मानने वाला कभी हत्या की बात नहीं कर सकता है। जो वीडियो दिखाई जा रही है, जो वीडियो के बारे में बताया जा रहा है, वो गलत चीज़ें बताई जा रही हैं। वीडियो चूँकि आप सुन चुके हैं, वो वीडियो जो है वो पन्ना ज़िले के ही मंडलम में एक कार्यक्रम था, वहाँ का है, जहाँ पर Raja Patria कार्यकर्ताओं को संबोधित कर रहे हैं। इसमें उन्होंने भारतीय जनता पार्टी और प्रधानमंत्री Narendra modi की नीतियों को नीतियों पर सवाल उठाया है और उसके एवज में उन्होंने ये बातें कही है। अब उस वीडियो के हिसाब से उन्होंने ये लाइन बोली है, पर उसके साथ साथ जो उनकी जो पूरी लाइन है वो आप पहले सुन चुके हैं। उन्होंने कहा है कि मोदी इलेक्शन को ख़त्म कर देंगे। प्रधानमंत्री Narendra modi पर उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि वो धर्म, जाति और भाषा के आधार पर सबको बांट रहे हैं। दलितों और आदिवासियों के साथ साथ अल्पसंख्यकों का भावी जीवन जो है वो खतरे में है। और उनके हिसाब से कि संविधान को अगर बचाना है तो मोदी की हत्या करने के लिए तैयार रहिए। साथ ही साथ उन्होंने ये भी बोला है कि हत्या इन द सेंस कि उनको हराने के लिए तैयार रहिए। पर अब एक बार जब बात निकल गई तो फिर बात पर बात तो बनती ही है। हालांकि विवादों से इनका एक पुराना नाता भी रहा है। इसके अभी कुछ दिन पहले, करीब दस ग्यारह महीने पहले, जब आदिवासी जो जंगल में रहने वाले लोग हैं उनको लेकर के इनकी वहाँ के स्थानीय पुलिस से भी बहस हुई थी। तब रायपुरा थाने के थाना प्रभारी से इन्होंने कहा था कि जो वहाँ पे लंबे समय से जंगलों में रहते लोग आ रहे हैं उनकी ज़मीनों को उनसे खाली नहीं कराया जा सकता है। ये लोग 2005 से वहाँ पर खेती कर रहे हैं और सरकार का, सरकार से लेकर कोर्ट तक इस तरीके के कई सारे आदेशों का हवाला देते हुए उन्होंने कहा कि इनके नाम पर पट्टा होना चाहिए। इसके अलावा उन्होंने ये धमकी भी दे डाली थी कि अगर ऐसा नहीं हुआ तो वो इन्हें जो है वो नक्सलवादी बना देंगे। तो विवादों से इनका पुराना नाता रहा है Raja Patria का। खैर, अब जब ये वीडियो वायरल हो गई है तो उस वीडियो का ठीक वैसे ही जिस तरीके से अभी जब गुजरात में विधानसभा के चुनाव हो रहे थे तो उस समय Congress पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने प्रधानमंत्री Narendra modi के लिए रावण शब्द का उपयोग कर दिया था। इस तरीके की बात भारतीय जनता पार्टी ने कही थी। हालांकि उन्होंने ये उन्होंने जो Congress के लोग हैं उनका कहना है कि उन्होंने रावण को रावण कहा, बल्कि प्रधानमंत्री Narendra modi को नहीं कहा। उन्होंने वहाँ पर एक उदाहरण दिया था। राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने अपने एक जनसंबोधन में ये बात कही थी कि प्रधानमंत्री Narendra modi के चेहरे पर ही भारतीय जनता पार्टी हर इलेक्शन लड़ती है। एमसी, चाहे वो नगर निगम का चुनाव हो, विधानसभा का चुनाव हो या लोकसभा का, हर जगह पर प्रधानमंत्री Narendra modi के चेहरे पर भाजपा वोट मांगती है। तो हर जगह उनका ही चेहरा क्यों देखा जाए, क्या उनके रावण की तरीके से सौ सिर हैं? तो इस तरीके का बयान मल्लिकार्जुन खड़गे का आया था, जिसको लेकर के Congress पार्टी, भारतीय जनता पार्टी Congress पर पूरे चुनाव ज़बरदस्त रूप से हमलावर रही और शायद इसे उसका नुकसान भी को गुजरात में उठाना पड़ा। इसके अलावा भाजपा ने इस बात को भी जमकर प्रचारित किया था कि जब जब Congress पार्टी के नेता जो है वो प्रधानमंत्री पर व्यक्तिगत हमले करते हैं तो उन्हें उसका नुकसान उठाना पड़ता है। हालांकि जब गुजरात में विधानसभा के चुनाव परिणाम आते हैं तो भाजपा के इन आरोपों में जो उनके भाजपा के जो तमाम दावे हैं उनमें काफ़ी सच्चाई भी नज़र आती है, क्योंकि पिछले विधानसभा चुनाव के मुकाबले Congress पार्टी को इस बार सीटों में भारी अंतर से नुकसान उठाना पड़ा है। सतहत्तर सीटों वाली Congress जो है वो बेहद कम पर कम आंकड़े पर आकर के सिमट गई। कम उसके जो वोट हैं वो वोट परसेंटेज कम हो गए और वहीं पर इसके उलट भारतीय जनता पार्टी को बड़ी जीत हासिल हुई, रिकॉर्ड जीत भारतीय जनता पार्टी ने गुजरात में हासिल किया। तो ये सारे विवाद हैं। ऐसे में और भी तमाम नेताओं से लेकर के समर्थकों के बयान आ रहे हैं। सोशल मीडिया पर इस तरीके के कई सारे समर्थकों के बयान आ रहे हैं कि Congress को लोकतंत्र की भाषा सीखनी चाहिए, Congress को अपने जो नेता हैं उनके ऊपर लगाम लगानी चाहिए। तो इस तरीके के तमाम जो बयान जिस तरीके से अक्सर विवादों के बाद लोगों की राय शुमारी होती है, राय आती है, उस तरीके से सोशल मीडिया पर इस समय भी राय, राय जो है वो तमाम वायरल हो रही है। अब देखना ये होगा कि इस मामले में Congress के जो आला कमान है उसकी तरफ से फ़िलहाल अभी तक तो कोई बयान नहीं आया, लेकिन आगे उस पर क्या बयान आता है, क्या प्रतिक्रिया आती है, या राजा कठेरिया पर Congress आलाकमान द्वारा कोई कार्रवाई की जाती है या फिर इस मामले को भी आया गया जिस तरीके से पहले होता रहा है वैसे ही ये मामला भी बीत जाएगा। बने रहिए हमारे साथ, धन्यवाद।